Hello friends, welcome to my channel familyvlogbeauty में आप सभी का स्वागत है। और आज मैंने एक फेस पैक बनाया है क्योंकि समर स्टार्ट हो गए हैं। समर में अपने बालों की और अपनी skin की केयर करनी चाहिए क्योंकि मौसम ऐसा होता है चिपचिपा, इससे इससे ना बाल, इसमें इस मौसम में बाल बहुत झड़ते हैं, टूटते हैं और skin बहुत ज़्यादा डैमेज बेकार हो जाती है, डार्क मतलब एकदम चिपचिपी सी, क्योंकि गर्मी इतनी पड़ती है तो skin की भी हमें इस मौसम में ज़्यादा केयर करनी चाहिए, हमेशा करनी चाहिए बट इस मौसम में ज़्यादा करनी चाहिए। जिसके लिए मैंने दही का फेस पैक बनाया। मैंने दो से तीन चम्मच दही ली है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी क्योंकि वो बेस्ट है हमारी skin के लिए, एंटीसेप्टिक है। अगर आपके कहीं लग भी रही है, अगर फेस पे नाखून वगैरह कुछ लग गया है तो उसको ठीक करने का भी ये काम करती है। और मैंने इसमें नींबू डाला है, अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है तो आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि इस वो जो नींबू होता है हमारे फेस पे skin पे जो झाइयाँ पड़ जाती हैं एंड skin को अंदर से साफ़ करने का काम करता है, इसलिए मैंने दो से तीन चार बूंद इसमें नींबू की डाल दी हैं। और मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी और फिर इसे अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। तो और हम इसको अपने मिक्स करेंगे हल्के हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि जब तक ये सारी चीज़ें मिक्स नहीं होंगी तब तक अप्लाई नहीं होंगी। इसकी दही जो है वो हमारी skin को अंदर से साफ़ करने का काम करती है एंड skin पे ग्लो लाने का काम करती है। हफ्ते में अब समर चल रहे हैं तो आप हफ्ते में दो से तीन बार इस इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करें जिससे कि आपकी skin जो है वो साफ़ हो जाएगी। अगर आपके फेस पे डार्क सर्कल हैं, पिंपल्स हो रहे हैं और जो मुहासे जो होती है उसकी ज़्यादा समस्या है तो आप उसको हल्के हाथों से अपने फेस पे लगाएं। डेली भी लगा सकते हैं क्योंकि जो ये आपकी skin में नमी लाएगी। अगर आपकी skin ड्राई है तो अंदर से skin में नमी लाएगी और आपके डार्क सर्कल हो रहे हैं तो वो भी धीरे धीरे रिमूव हो जाएंगे। और झाइयों के लिए तो बेस्ट है क्योंकि झाइयों <clears throat> झाइयाँ जो हो जाती हैं हमारी skin पे तो हमारी skin बहुत ज़्यादा बेकार लगने लगती है, डल लगने लगती है, तो झाइयों के लिए भी बेस्ट है। और अच्छे से अपने पूरे फेस पे लगालो और ये आपके फेस को एक्स्ट्रा ग्लो देता है। ये पैक जो है वो आपकी skin को अंदर से एक्स्ट्रा ग्लो देता है क्योंकि ये हमें घरेलू नुस्खे जो होते हैं वही यूज़ करने चाहिए और क्रीम वगैरह से तो थोड़ा बचना ही चाहिए। और आपको अगर मतलब तो आपको घरेलू चीज़ों से ही अपने फेस की केयर, skin care करना चाहिए जिससे कि हमारी skin भी अच्छी बनी रहे और हमारी skin पे कोई साइड इफ़ेक्ट भी ना हो। तो इसीलिए मैंने घर के ही होममेड पैक बनाया है, होममेड में रेमेडी यूज़ करती हूँ, तो जिसके लिए मैंने सब चीज़ ले ली। और अब मैं अच्छे से मसाज करूँगी। मसाज करने से जो मेरी skin में डस्ट होगी, ये निक जो होती है इसकी इसके पास ज़्यादा हो जाती है, ठोड़ी के पास जो हमारी जो गंदी skin है वो ज़्यादा हो जाती है, काला काला सा जो हो जाता है skin. तो हम ऐसा हल्के हाथों से हम डेली अगर मसाज करेंगे तो ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे और एकदम आपकी skin एकदम निखर के आएगी। दही जो है वो हमारी skin में ग्लो कर ग्लो ग्लो लाने का काम करती है और skin में अंदर से नमी लाती है, डार्क स्पॉट डार्क स्पॉट डार्क स्पॉट को रिमूव कर देती है। और आपके जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हो जाते हैं, अगर आप डेली एवरीडे ऐसे मसाज करेंगे तो वो भी नहीं रहेंगे और ओपन आपके जो पोर्स हैं वो ओपन हो जाएँगे। तो वो हमारी हमारी त्वचा को अच्छे से सांस लेने का काम भी हो, सा काम करेंगे और अंदर से हमारी skin को साफ़ करने का काम करेंगे। तो ये हमारी skin के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस पैक को आप हफ़्ते में तीन बार ज़रूर लगाएँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लें चैनल को और लाइक करें, कमेंट करें और मुझे बताएँ। पर इससे एक्स्ट्रा ग्लो तो आता ही है और आपका कलर भी फेयर होगा ही, आप देख सकते हैं। और मेरे डार्क सर्कल भी अब थोड़े बहुत कम हो गए हैं, थोड़े बहुत ही रह गए हैं। Bye bye friends.